Hello students, welcome back to pharma4u. आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं फार्मासिस्ट की Vacancy जो कि निकली है Sardar Vallabhbhai National Institute of Technology Surat Gujarat के अंदर। तो शुरू करने से पहले जो भी हमारे यूट्यूब चैनल पर नए स्टूडेंट्स हैं तो प्लीज़ हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे आपको लेटेस्ट जॉब नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए करते हैं शुरू। ये जो Vacancy है निकली है Sardar Vallabhbhai National Institute of Technology Surat के अंदर। ऐसी अभी बहुत सारी वैकेंसीज हैं जो निकल रही है नेशनल इंस्टीट्यूट्स में, उसमें से एक है जैसे कि मैनिट के अंदर एक Vacancy निकली है जिसकी वीडियो अभी हमने लेटेस्ट देखी है, आप देख सकते हैं हमारे चैनल पर जाकर। वैसे ही ये Vacancy है, ये भी एनआईटी में निकली है और ये है सूरत के लिए। Recruitment for non teaching position है। डेट है 17 अक्टूबर 2022 का ये नोटिफिकेशन है। जो नेम ऑफ द पोस्ट है वो है pharmacist, level fifth, pay band 1, grade pay 2800 है। नेशनल Central Government की Vacancy है तो ग्रेड पे 2800 होता है। अनरिजर्व की एक पोजीशन है, टोटल एक पोजीशन है, अपर एज लिमिट है 27। जो डिटेल्स है वो आपको मिलेगी W W dot S V N I T dot A C dot in के। The last date for the submission of online application is second of December 2022 till 5 P M. तो नोटिफिकेशंस आप अप्लाई करेंगे, उसकी एक प्रिंट निकाल के आपको यहाँ पर भेजनी भी है, जैसा यहाँ मेंशन है, तो वो 12 दिसंबर 2022 से पहले सूरत पहुँच जाना चाहिए। जो एसेंशियल क्वालिफिकेशन की अगर हम बात करें तो देखिए एनआईटी के अंदर जो क्वालिफिकेशन होता है वो लगभग सेम होता है, जैसे मैनिट के अंदर था वैसा ही है। ग्रुप सी की पोजीशन है, 5200 से 20,200, ग्रेड पे 2800 होने वाला है। एज लिमिट 27 साल होने वाली है। 10+2 साइंस पीसीबी पीसीएम जिससे भी आपने किया हो। 2 ईयर का डिप्लोमा चाहिए फर्स्ट क्लास में आपको, with minimum 2 year experience in any recognise hospital और Pharmacy, या फिर बैचलर डिग्री चाहिए इन Pharmacy और रजिस्टर्ड इन Pharmacy अंडर 1948 एक्ट में चाहिए। अगर आपने बी फार्म किया है तो किसी भी प्रकार का कोई भी एक्सपीरियंस आपको नहीं चाहिएगा। अगर आपने डिप्लोमा किया है तो 2 साल का आपको एक्सपीरियंस होना इंपॉर्टेंट है। तो ये बात थी एजुकेशन क्वालिफिकेशन की। उसके बाद कुछ जनरल इंस्ट्रक्शंस यहाँ मेंशन है, जैसे कि सारे नोटिफिकेशंस में आता है, तो आप इसमें देख सकते हैं। कुछ इशू आता है तो आप हमें उससे क्लेरिफाई भी कर सकते हैं। तो ये सारी जो नोटिफिकेशन की लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन में दी है, आप उस पर जाकर जनरल इंस्ट्रक्शन पढ़ सकते हैं। जो काम के इंस्ट्रक्शन है वो हम अभी देखने वाले हैं। Document certificate to be enclosed और प्रोड्यूस्ड के अंदर देखिए, the following document certificates in original along with one set of photocopies are required to board along print out of the online application receipt, proof of the online application processing fee deposit at the time of appearing in the selection process. तो जब आप सिलेक्शन प्रोसेस के अंदर जाएंगे तो आपको रिसिप्ट जो आपने ऑनलाइन सबमिट करी है, प्रूफ ऑफ पेमेंट और ये सारी चीज़ें, और उसके साथ में आपको matriculation, high secondary, UG PG की मार्कशीट, एस टी एस सी का सर्टिफिकेट, दिव्यांग सर्टिफिकेट, एक सर्विसमैन अगर आप हैं तो उसका सर्टिफिकेट, एनओसी अगर आप कहीं पर जॉब कर रहे हैं तो, और किसी प्राइवेट में आप जॉब कर रहे हैं प्राइवेट इंस्टीट्यूट में तो हेड ऑफ ऑर्गेनाइजेशन से एक letter, photo ID card, supporting documents, past experience के जितने डॉक्यूमेंट्स अगर आप लगा रहे हैं तो ये सारी चीज़ें आपको लेकर जानी होगी। जो भी एप्लीकेशन फॉर्म है वो website S V N I T dot A C dot in पर आपको फिल कर देना है। जब आप इसको फिल कर देंगे उसके बाद आ, इसके अंदर देखिए मेंशन है कि कलर फोटोग्राफ में आप टोपी ना लगाए हों, ना तिलक लगाए हों, कुछ भी ऐसी चीज़ ना लगाए हों, टच चश्मा नहीं लगा हो, और आपको क्लियर एक पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो अपलोड करना है। सबमिशन के बाद कुछ भी चेंज नहीं होंगे और एप्लीकेशन सबमिट होने के बाद आपको इसकी एक रिसिप्ट को निकालना है। रिसिप्ट को निकालने के बाद जितने भी पेजेस हैं उनकी नंबरिंग करना है। सारे जो रिक्वेस्टेड डॉक्यूमेंट्स हैं उसको सेल्फ अटैच कॉपी को अटैच करना है। फ्रंट पेज पे नंबरिंग के साथ में आपको लिखना है कि इस पेज नंबर पे आपने कौन सा डॉक्यूमेंट अटैच किया है, और ये सारी चीज़ें आपको deputy registrar Sardar Vallabhbhai national institute of technology को 12 दिसंबर 2022 से पहले भिजवा देना है। जो लिफाफा होगा उस पर आपको लिखना है application for the post of और एप्लीकेशन आईडी नंबर जो आपका ऑनलाइन रिसिप्ट निकलेगा उस पे से। जो फीस है वो भी आपको फ़ी कर, फिल करनी है। जो फीस रहने वाली है वो नॉन रिफंडेबल रहने वाली है और वो पाँच सौ रुपये रहने वाली। इसके अंदर S T S C, P W D और ex serviceman and female candidate जो रहने वाले हैं उनको एग्जाम्प्टेड रहेगा। बाकी जनरल कैटेगरी से आप फिल करते हैं तो ये पाँच सौ रुपये आपको जमा करना होंगे। शेड्यूल ऑफ रिक्रूटमेंट प्रोसेस तो आप देख सकते हैं, सत्रह अक्टूबर को नोटिफिकेशन आया है, इक्कीस अक्टूबर 2022 को पोर्टल खुलेगा, दो दिसंबर को पाँच बजे तक बंद हो जाएगा और जो हार्ड कॉपी है वो दो बारह दिसंबर तक वहाँ पे पहुँच जाना चाहिए। उसके बाद कुछ एनेक्सर दिए हुए हैं, जैसे कि क्वालिफिकेशंस का एनेक्सर दिया हुआ है, आप देख सकते हैं। उसके बाद आपने कोई सर्टिफिकेट प्रोड्यूस करना है वहाँ पर, जैसा कि मैंने आपको बताया कि एस टी एस सी या फिर किसी और कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं तो आपको जो सर्टिफिकेट देना होगा वो सेंट्रल गवर्नमेंट का देना होगा, तो उसके भी एनेक्सर्स यहाँ पर मेंशन है, जिसकी ये पूरा नोटिफिकेशन के अंदर ही एक पार्ट है और इसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी है, आप डिस्क्रिप्शन पढ़ें, ज़रूर पढ़ें, उसके अंदर क्लिक करें और आसानी से आप इस पीडीएफ को डाउनलोड कर पाएंगे। और वहीं पर अप्लाई करने की लिंक भी मैंने दी है, डायरेक्टली आप उस पर क्लिक करके अप्लाई कर सकते हैं। अब देखिए जॉब किन के लिए अच्छा होने वाला था, देखिए ये भी सेंट्रल गवर्नमेंट का जॉब है, एनआईटी के अंदर अनरिजर्व की पोस्ट है, एक पोस्ट है, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है क्योंकि आप भी अकेले हैं, आपको भी एक पोस्ट चाहिए। क्या पता सब जने ये सोचेंगे कि मैं अप्लाई करूँगा, बहुत सारे लोग अप्लाई करेंगे, तो ऐसा कुछ नहीं होता है। आप अप्लाई करें इसे और आपका नंबर होगा तो डेफिनेटली आप ही को जॉब मिलेगी। तो एक पोस्ट है, एक पोस्ट आपको चाहिए तो आपको इसके लिए अप्लाई करना चाहिए। ग्रेड पे काफ़ी अच्छा है और सेंट्रल गवर्नमेंट की ये जॉब है, डेफिनेटली आपको इसके लिए जाना चाहिए। तो ये सारी बातें थी pharmacist vacancy के बारे में जो कि निकली है S V N I T Surat के अंदर। ऐसी ही और वैकेंसीज़ के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आपको लेटेस्ट जॉब नोटिफिकेशन हमारे यूट्यूब चैनल पर मिलते रहे। तो थैंक यू सो मच.